हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे आप लोग bank of baroda का account opening form fill करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये फॉर्म जो है वो सिंपली बस दो ही पेज का होता है, ज़्यादा कुछ इसमें आपको फिल करना है नहीं। एक ये पेज होता है और एक इसके जस्ट अपोजिट होता है। तो पूरा मैं आपको पूरे डिटेल में फिल करके दिखाने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको बताऊँगा कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट इसके साथ अटैच करना है बैंक अकाउंट ओपन कराते वक्त bank of baroda में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पे टिक कर देना है। नीचे आपको यहाँ पे टाइटल ऑफ द अकाउंट, जो जिस नाम से आप अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं, मिस्टर मिसेज लगाना चाहते हैं तो लगाएँ, अदरवाइज़ सीधा आप अपना नेम भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे नेम मेंशन करेंगे। ये वाला बॉक्स और ये वाला बॉक्स दोनों आप खाली छोड़ देंगे। मोड ऑफ ऑपरेशन, अगर आपका सिंगल अकाउंट ओपन करवाना है अगर आपको तो सेल्फ लिखेंगे। अगर जॉइंट अकाउंट दो पर्सन का होता है, अगर दो लोगों का अकाउंट ओपन करा रहे हैं तो यहाँ पे J O I N T joint लिख देंगे। इतना करने के बाद नीचे आपको आ जाना है। नीचे आपको यहाँ पे नेम लिख देना है। जो भी नेम यहाँ पे आपने लिखा था वही नेम आपको फिर से यहाँ पे लिखना है। प्राइमरी अकाउंट होल्डर नेम मतलब फर्स्ट पर्सन का, जिनका ज्वाइंट अगर अकाउंट हो तो वो यहाँ पे सेकंड पर्सन का नेम लिखेंगे, ज्वाइंट होल्डर नेम। यहाँ पे आपको एक सिग्नेचर कर देना है और इधर यहाँ पे एक आपको फ़ोटोग्राफ लगाना है। सॉरी, यहाँ पे सिग्नेचर मैंने लिख दिया है। यहाँ पे आप, आप लोग एक फ़ोटोग्राफ लगाएं, ठीक है। और यहाँ पे सिग्नेचर भी आप लोग कर दें नीचे फ़ोटो लगाने के नीचे, ठीक है। और यहाँ पे आपको अगर जॉइंट अकाउंट अगर आपका है तो यहाँ पे तो उनका नेम हो जाएगा, देन यहाँ पे सिग्नेचर और यहाँ पे फ़ोटो। अगर सिंगल है तो सिर्फ इतना ही आपको फिल करना है, इसे खाली छोड़ देना है। नीचे आपको ये सब कुछ फिल करने का अगर आपको पता है तो लिखिए, अदरवाइज आप ब्लैंक भी छोड़ देंगे तो कोई आप इसमें दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यह था अपना फर्स्ट पेज। फर्स्ट पेज में बस इतना ही कुछ फिल करना होता है। अब हम लोग आते हैं इसके अपोजिट साइड पे, जो कि हमारा सेकेंड पेज है। इस पर आपको आ, सबसे पहले ऑक्यूपेशन अपना फिल करना है, कौन सा काम आप करते हैं वो फिल करें। अगर वर्किंग है, डॉक्टर, इंजीनियर, जो भी आप, फार्मर, ऑक्यूपेशन आपका क्या है, मतलब क्या आप करते हो वो आप लोग यहाँ पे लिखेंगे। अगर स्टूडेंट है तो स्टूडेंट लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, जो आपके आधार कार्ड पे हो वही आप लोग यहाँ पे लिखें, अपने मन से कुछ भी नहीं लिखेंगे, ठीक है। नेम भी जो आपने लिखा था वो आधार कार्ड पे होना चाहिए, वही नेम आपका इस पर भी होना चाहिए। उसके बाद मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है, जो आपका चालू हो मोबाइल नंबर वही आप लोग यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन फिल करना होता है। अगर मैट्रिक पास है तो यहाँ पे टिक करें, ग्रेजुएट हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे, और अगर पढ़े लिखे नहीं हैं तो यहाँ पे अशिक्षित इलिटरेट पे यहाँ पे इस वाले बॉक्स में टिक कर देंगे, ठीक है। नीचे आते हैं, नीचे आने पे आपको यहाँ पे आ, अपना पैन नंबर फिल करना होता है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो उसके तब आपको उस केस में फॉर्म नंबर सिक्सटी आपके बैंक में ही मिल जाएगा, आपको वो फिल करके जमा करना होगा। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो फिर आप यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर सिंपली लिख देंगे। और नीचे आपको यहाँ पे आधार नंबर लिखना होता है, आपके पास आधार कार्ड तो होगा ही, देन आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर पूरा फिल कर दे अच्छे से। यहाँ पे आपको ईयरली इनकम यानी कि एनुअल इनकम आपका कितना है, वार्षिक आय कितना है आपका, वो आप लोग यहाँ पे फिल करेंगे। जो भी हो आपका वो आप फिल करें अपने अकॉर्डिंग। यहाँ सब पे मैंने कहीं कहीं क्रॉस कर दिया है तो वो गलती आप लोग ना करें। ये नंबर वगैरह लिखते वक्त आप लोग ध्यान से पूरा प्रॉपर लिखें और कहीं पे भी स्मॉल लेटर का प्रयोग ना करें इस फॉर्म को फिल करते वक्त। सारे जगह कैपिटल लेटर्स में ही फिल करें सारे बॉक्सेस को, ठीक है। नीचे आते हैं, नीचे आने पे आपको यहाँ पे फादर्स नेम लिखना है। तो यहाँ पे आपको अपना अपने फादर का नेम लिख देना है, यहाँ पे मदर नेम लिख देना है। नीचे आते हैं, अगर आप मैरिड हैं तो अपने हस्बैंड या वाइफ का नेम लिखेंगे यहाँ पे, अगर मैरिड नहीं है तो इसे ब्लैंक छोड़ दें। यहाँ पे नॉमिनी आपको सिलेक्ट करना होता है, आपके ना रहने के बाद वो जो आपके अकाउंट में पैसा होता है वो किसे मिले। यहाँ पे नेम ऑफ द पर्सन जिसे भी चाहते हैं नॉमिनी बनाना, उसका यहाँ पे एक पर्सन का नेम लिखेंगे। नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ क्या है वो लिख देंगे, आधार कार्ड पे जो हो वही लिखे आप लोग। यहाँ पे संबंध रिलेशन, नॉमिनी से आपका क्या संबंध है, अगर ब्रदर है, सिस्टर है, अंकल है, आंटी है, किसी को भी आप नॉमिनी बना सकते हैं, फ्रेंड है, जो भी है, तो यहाँ पे नॉमिनी का नेम लिखेंगे और यहाँ पे उसका रिलेशन लिखेंगे कि वो आपका क्या लगता है। इतना करने के बाद नीचे आते हैं, नीचे आपको यहाँ पे अपना पूरा एड्रेस लिखना होता है। एड्रेस में आप क्या क्या लिखेंगे, village, post office, police station, district और स्टेट, इतना कुछ आप लोग यहाँ पे फिल करेंगे। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना सिटी लिखना है, कौन सा शहर है आपका वो। यहाँ पे पिन कोड अपना लिख देना है, यहाँ पे राज्य लिखना है, स्टेट कौन सा है। यहाँ पे ईमेल आईडी लिखे, ईमेल आईडी एक्टिव वाला ही लिखे ताकि आपके ईमेल आईडी पे सारा कुछ मेल वगैरह आ सके हर एक महीने का। यहाँ पे देख सकते हैं खाते खातेदार का हस्ताक्षर, कस्टमर सिग्नेचर, जिनका ये अकाउंट ओपन हो रहा है उनका यहाँ पे एक सिग्नेचर चाहिए तो उनका यहाँ पे साइन करेंगे। अब नीचे आपको यहाँ पे चार पाँच चार चीज़ देखने को मिलेंगे, ये क्या है उस पर बात कर लेते हैं। अगर आपको एटीएम कार्ड चाहिए तो येस पे टिक करेंगे, नहीं चाहिए तो नो पे टिक कर दें। चेकबुक चाहिए तो येस पे टिक करें, अगर नहीं चाहिए तो नो पे। उसी तरह S M S M S alert जो नंबर आपने यहाँ पे मेंशन किया है, यहाँ पे नंबर आपने जो पीछे मेंशन किया था, आ, यहाँ पे देख सकते हैं जो मोबाइल नंबर मैंने लिखा है, इस पे अगर एसएमएस चाहते हैं कि जो भी पैसा ट्रांजैक्शन या डेबिट हो या क्रेडिट हो उसका एसएमएस आ जाए आपके नंबर पे, तो येस पे टिक करें, अदरवाइज आप लोग नो पे टिक करेंगे। आधार सीडिंग ये भी आप लोग करा ही लें, आधार सीडिंग कराएंगे तो येस पे टिक कर दें, नहीं तो नो पे टिक कर देंगे तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन करा लेंगे तो ये रहेगा कि आप लोग आधार कार्ड से भी पैसा निकाल सकते हैं और चार्जेज एप्लीकेबल होते हैं इन सब चीज़ों के लिए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें, पर ईयर आपको कुछ चार्ज लगेंगे इन सब फैसिलिटीज़ के लिए, ठीक है। यहाँ पे डेट लिख दें। अब बात कर लेते हैं कि इस फॉर्म को फिल करने के बाद आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट इसके साथ अटैच कर लेना है। तो आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड, अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो मैंने जैसा कि बताया फॉर्म नंबर 60 आपको फिल कर लेना है बैंक से लेकर के, और पैन कार्ड है तो पैन कार्ड का जीरोक्स और आधार कार्ड का जीरोक्स।
दोनों दे दें और पैन कार्ड नहीं तो सिर्फ आधार कार्ड का जीरोक्स इसके साथ एक अटैच कर देंगे। और मिनिमम बैलेंस अकाउंट ओपन कराते वक्त आपको पाँच सौ रुपये जमा करने होंगे और इससे ऊपर आप जितना भी मर्जी हो उतना आप लोग करा सकते हैं। सो इस फॉर्म में बस इतना ही फिल करना होता है। इस साइड भी देख सकते हैं आप लोग, चलिए इस साइड भी देख लीजिए। वेल आई होप कि आपका भी ये फॉर्म अच्छे से फिल हो गया हो। अगर आपका भी फॉर्म फिल हो जाता है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching.